क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिणकालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिणकालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। Siddh Sadhak Parivar के इस चैनल में आपको स्वागत है। चैनल में गुप्त से गुप्त दुर्लभ साधनाएं चल रहे हैं, जानने योग्य बातों पर चर्चाएं भी होते आ रहे हैं, साथ ही साथ शक्तिशाली से अति शक्तिशाली तीव्र टोटके भी दिए जा रहे हैं। तो साधनाओं वाले इस कड़ी में आज हम बात करेंगे तीव्र हिडिम्बा साधना के विषय में। तीव्र हिडिम्बा साधना ये एक सौम्य साधना है, सरल साधना है और प्रत्येक गृहस्थ व्यक्ति के लिए अनुकूल है। जैसे आप जानते हैं, संपूर्ण जीवन का आधार पूर्णता ही है, जो प्रत्येक व्यक्ति के लिए कहीं ना कहीं उसकी भौतिक अवस्था पर भी निर्भर करता है, क्योंकि जब वह पूर्ण रूप से भौतिक समस्या से निर्मुक्त हो सकेगा तभी तो वह अपने जीवन को पूर्णता तक पहुंचा सकेगा। और हिडिम्बा साधना इन्हीं कर्तव्यों को संपूर्णता के साथ निर्वाह करने की साधना है, जिसे संपन्न कर आप प्रत्येक प्रकार परिस्थितियों को अपने अनुकूल बना सकते हैं। साधारणतः मनुष्य जीवन की कुछ ऐसी समस्याएं होते हैं जिससे वह पूर्णतः निजात पाना चाहता है। जैसे एक मनुष्य चाहता है कि वह पूर्णतः रोग मुक्त रहे, उसका पूरा परिवार भी पूर्णतः स्वस्थ रहे, रोग शारीरिक हो या किसी अन्य प्रकार से हो, व्यक्ति उनसे उबरना चाहता ही है। वह रोग को महीनों तक नहीं झेलना चाहता, चाहे वो कितना भी छोटा से छोटा या बड़ा रोग क्यों न हो। वह स्वयं को तथा पूरे परिवार को पूर्णतः रोग मुक्त करना ही चाहता है, क्योंकि जब व्यक्ति रोग मुक्त हो सकेगा तभी वह अपने परिवार तथा स्वयं के लिए भी रचनात्मक कार्य कर सकेगा, फिर वह उच्चता को प्राप्त करने के लिए भी सोच सकेगा। फिर आता है ऋण के विषय में। ऋणी व्यक्ति जब तक ऋणग्रस्त रहता है तब तक वह किसी न किसी कारण तनाव में रहता ही है, क्योंकि ऋण व्यक्ति के जीवन में यश, प्रतिष्ठा, सम्मान आदि को धूमिल कर देता है। वह चाहे कितना भी सज्जन हो, सभ्य हो, सौम्य हो, परंतु उसकी छवि एक ऋणी व्यक्ति के समान ही रहता है। इसीलिए जब तक वह अपने ऊपर लदे ऋण बोझ को समाप्त नहीं कर लेता तब तक वह अपने समाज में अपने अनुकूल परिस्थितियों निर्मित नहीं कर पाता।
हिडिम्बा साधना पूर्णतः ऋण मुक्त होने का भी साधना है। फिर आता है व्यक्ति की सामाजिक स्थिति में उसके जीवन के सहयोगी का पूर्णतः प्रभाव पड़ता ही है, क्योंकि सामाजिक रीतियों के अनुसार वह उसके हर कार्य में सहयोगी होता है और यदि इन दोनों माने पति पत्नी के मध्य कटुता आ जाए तो उसका प्रभाव उसके परिवार पर अवश्य पड़ता है, जिससे उसके परिवार का वातावरण मधुर नहीं रहता और व्यक्ति अपने सामान्य से कार्यों को भी पूरा नहीं कर पाता है। फिर आता है राजकीय कार्यों में संलग्न व्यक्तियों या व्यापार से संबंधित व्यक्तियों का अधिकतर राजभय व्याप्त रहता है। राजभय के अर्थ यह नहीं है कि वो राज्य के सैनिक आए और उसे प्रताड़ित करें। राज्य भय का तात्पर्य है जिस राज्य में आप रह रहे हो उस राज्य में आपके कार्यों में राज्य के द्वारा हस्तक्षेप से व्याप्त भय। आज के युग में तो व्यक्ति हर क्षण राजभय से ग्रस्त है ही है। ना जाने कब कौन सा शत्रु किस क्षण झूठी सूचना देकर आपके व्यापार को प्रतिबंधित करवा दे, या आपके ऊपर जैसे मान लीजिए कोई ब्लैक मैजिक हुआ, जादू टोना टोटका हुआ, ये सब करके आपके व्यापार को पूर्णतः बंद कर दें। इन सबसे मुक्ति पाने का एक सरल सौम्य साधना है देवी हिडिम्बा साधना। अब बात करते हैं साधना विधान के विषय में, कैसे इस साधना को आप संपन्न करेंगे। हिडिम्बा साधना संपन्न करने से व्यक्ति को किसी प्रकार की कोई हानि नहीं होता, ये याद रहे। कोई भी गृहस्थ व्यक्ति इसे संपन्न कर अपने जीवन की समस्याओं को समाप्त कर सुखमय जीवन प्राप्त कर सकता है। नाम सुन के कोई डरे नहीं, ये एक सौम्य साधना है। इस साधना में आपको आवश्यक सामग्री चाहिए हिडिम्बा यंत्र, हिडिम्बा माला और आर्जय। यह साधना एक दिवसीय रात्रिकालीन साधना है। इस साधना को आप किसी भी शनिवार को संपन्न कर सकते हैं। अब क्या करें, साधक स्वच्छ होकर सफ़ेद वस्त्र पहने, लकड़ी के बाजोट पर श्वेत वस्त्र भी बिछाएं, उस पर ताम्र पात्र में हिडिम्बा यंत्र रखें, यंत्र का पंचोपचार पूजन करें, उसके सामने घी का दीपक और सुगंधित अगरबत्ती लगाएं, यंत्र के सामने आर्जय को स्थापित करें, उस पर लाल कनेर के पुष्प और कुमकुम चढ़ाएं। फिर हिडिम्बा माला से जो Siddh Sadhak Parivar के द्वारा कई वर्षों से सिद्ध किया गया हिडिम्बा मंत्र है, उस मंत्र का पचहत्तर माला जाप करें, यानी सेवेंटी फाइव राउंड्स आपको जाप करना है हिडिम्बा माला से। मंत्र ऐसा है, आप लिख के रख लें। ओम ह्रीं ह्रीं हुम ह्रीं ह्रीं फट। उसके बाद क्या करें, जाप के बाद दूध का बना हुआ भोग लगाएं। साधना को संपन्न कर आर्जेय को 21 दिन तक धारण करें। 21वें दिन के बाद किसी शनिवार को यंत्र, हिडिम्बा माला और आर्जेय को किसी नदी, तालाब या कुएं में तिरोहित कर दें। इसके बाद आप स्वयं अनुभव करेंगे कि जीवन कैसे बदलते जा रहा है। आपको हाथों हाथ जिंदगी बदलते दिख जाएगा। यह साधना विधान हमने अति संक्षिप्त रूप में वर्णन कर दिया है ताकि इसका दुरुपयोग भी नहीं हो सके। उसमें और ज़्यादा कुछ हम बताए नहीं। जिनको यह साधना करना है वो ईमेल दिया हुआ है, हमें संपर्क करें, उनका पूर्ण मार्गदर्शन कर दिया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे कहे हुए बातों का, दिए हुए मंत्रों का भी सम्मान बना रहे। आज के लिए इतना ही था। ओम क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिणा कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिणा कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। जय Siddh Sadhak Parivar.